हलो एक बज़ट बाइक है तो इसमें हमें सेलफी स्टार्ट को आपशन नहीं मिलता इसमें आपको की की स्टार्ट सही काम चलाना पड़ेगा इस बाइक में हमें 102 सीसी का 4 श्रोक 2 वालवर DTSI एयर कूल्ड इंजन मिलता है जो की लगभग 7.9 पेस की पाउर प्रेडूस करता है 7500 आर्पियम पे और 8.3 न्यूटन मिटर यहां पर टॉर्क है 5500 आर्पियम पे यह बाइक फोर गियर्स बॉक्से साथ आती है फ्रॉंट और रियर में हमें ड्रम ब्रेक्स मिल जाते हैं फ्र प्रेंट में हमें हेलोजन हैडलाइट मिल जाती है वहीं पर आप उपर में देखेंगे LED डियर्ल्स भी है पीजी की टेलाइट भी बलव वाली है और इसकी इंडिकीटर भी बलव वाले है लेकिन यहां पे इंडिकेटर और मीरर का डिजाइन नियू है इसमें हमें बोड़ा इंप्रूव किया गया है फ्रेंट में हमें टेलिस्पोपिक सस्पेंज मिलते हैं और रियर साइड में डियल सक्ट एब्जॉर्बर्स मिल जाते हैं बजाज ने अभी सस्पेंशन के ट्रेवल को 20 परसंट तक इंट्रीस किया है इस वाइक में 11 लिटर की फ्यूट ट बाइक है इस वाइक का लुक आप देख सकते हैं डीसेंट है कोई भी इंप्रूमेंट नहीं किया गया है बस जो इंडिकेटर्स और मिरर का डिजाइन है वह मैंने आपको जैसा कि पहले बताया वह अप न्यू डिजाइन वाले हैं इसमें हमें दो कलर ऑप्शन देखने को म और यहां पर हमें सिल्वर अलॉइ विल्स भी मिल जाएंगे बजाज का कहना है कि इस वाइक की टॉपी स्पीट करीब 90 किलोमेटर तक होगी प्लाइटीन लगभख 15 साल से इंडियान मार्केट में है इस पूरे डियूरेशन में इसके कई सारे अपडेट्स आ चुके हैं प जाज की दूसरी सबसे चीपेट बाइक बन जाती है पहली चीपेट बाइक है CT100 तो ओवर और प्राइस टेक की हिसाफ से आपको यह बाइक कैसी लगी मुझे नीचे कमेंट सेक्षेन में जरूर बताओ अगर आपको हमारे छोटा सा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडिय सब्सक्राइब कर दो मिलते हैं आप से नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइबाए टेक केर जैहिन